नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fact master पर। दोस्तों, उच्च प्राथमिक स्तर का ये MCQ नंबर फाइव है, यानी कि ये मॉक टेस्ट का पांचवा वीडियो है। इससे पहले वीडियो में हम लोगों ने लगभग 36 सिंधु घाटी सभ्यता के प्रश्न हल किए थे। जो लोग SUPERTET की तैयारी कर रहे हैं, उच्च प्राथमिक स्तर जूनियर वर्ग आर्ट साइड यानी कि जो सामाजिक अध्ययन की तैयारी कर रहे हैं, जो लोग जीआईसी प्रवक्ता की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही साथ टीजीटी और पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये जो सीरीज उच्च प्राथमिक स्तर की स्टार्ट हुई है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। चूँकि जो अध्यापक पात्रता परीक्षा है उसकी भी डेट निर्धारित लगभग हो गई है, मार्च के फर्स्ट वीक में या फरवरी के लास्ट तक होना है। तो आप लोग अभी से जो है इस सीरीज को फॉलो कीजिए। निश्चित रूप से जो संविधान के क्वेश्चन रहेंगे, साथ ही साथ इतिहास के क्वेश्चन रहेंगे, भूगोल के क्वेश्चन रहेंगे, कोशिश ये की जाएगी कि उच्च प्राथमिक स्तर की पूरी कम जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा दी जाए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में जो क्वेश्चन आने वाले हैं बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं और बार-बार रिपीट हुए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ चैनल से बहुत ज़्यादा लोग जुड़ जाइए, क्योंकि आने वाले समय में लगभग एक हफ्ते में लगभग एक हज़ार प्रश्नों की वन लाइनर सीरीज आ रही है, जो आपके वनडे एग्जाम में, शिक्षक भर्ती में, किसी भी एग्जाम में आपकी सहायता करेंगे। वो वीडियो बहुत ही जल्द मैं अपलोड करूंगा और एक हफ्ते के अंदर अपलोड करूंगा। तो निश्चित रूप से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल पे बने रहिए। तो चलिए प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। थर्टी सिक्स हम लोग ने कर लिए थे, उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? कालीबंगा, रोपड़, पाटलिपुत्र या लोथल? बताइए। तो दोस्तों जो कालीबंगा है, रोपड़ है और लोथल है, कालीबंगा, रोपड़ और लोथल, ये जो तीन स्थल हैं ये सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित हैं। पिछला वीडियो जिन्होंने नहीं देखा वो जाकर के पिछला वीडियो MCQ set number four देख सकते हैं, उसमें इससे पहले के प्रश्नों को डिस्कस किया गया है। और जो पाटलिपुत्र है, ये पाटलिपुत्र कहाँ पे था? ये महाजनपदकालीन एक प्रमुख नगर था। ठीक है, तो विकल्प सी यहां पर सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में हड़प्पा का बृहद स्थल कौन सा है? राखीगढ़ी, धौलावीरा, कालीबंगा या लोथल? हड़प्पा का बृहद स्थल तो दोस्तों हरियाणा के हिसार जिले में राखीगढ़ी भारत में हड़प्पा का सबसे बड़ा स्थल है। कहाँ है? हरियाणा के हिसार जिले में। हड़प्पा और गनवेरी वाला, राखीगढ़ी और धौलावीरा, तो हड़प्पा और गनवेरी वाला जो है पाकिस्तान में है, राखीगढ़ी और धौलावीरा जो है ये भारत में है। हड़प्पा सभ्यता के पांच बृहद स्थलों की श्रेणी में ये आते हैं, तो राखीगढ़ी यहाँ पर बृहद स्थल है।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरास्थल कौन सा है? आलमगीरपुर, कालीबंगा, लोथल और राखीगढ़ी। बताइए। तो अभी मैंने बताया राखीगढ़ी जो है बृहद स्थल है, विकल्प डी। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा जल्दी करने की कोशिश करेंगे। स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिन नदियों के तट पर बसी थी वे कौन सी थी? सिंधु, चेनाब, झेलम या गंगा? कूट यहाँ पर दिए हुए हैं, इनमें से आपको बताना कौन सी ऐसी नदियां थी जो सिंधु घाटी सभ्यता में, जिसके तट पर सिंधु घाटी सभ्यता बसी थी। बताइए दोस्तों, ये नदियां थी सिंधु, चेनाब और झेलम। ये तीन नदियां थी यहाँ पर जो है सिंधु घाटी सभ्यता बसी थी इसके तट पर। तो विकल्प यहाँ पर बी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे आत्मा और ब्रह्मा में, कर्मकांड में, यज्ञ प्रणाली में या मात्र शक्तियों में। इंपॉर्टेंट प्रश्न की श्रेणी में ये क्वेश्चन आता है। बताइए। तो दोस्तों, सिंधु घाटी के लोग जो विश्वास करते थे वो मातृ शक्ति में विश्वास करते थे, क्योंकि जो हड़प्पा सभ्यता में जो खुदाई हुई है उससे जो साक्ष्य मिले हैं उसके आधार पर कहा जा सकता है कि सिंधु घाटी के लोग मातृ देवी की उपासना करते थे और ये उपासना जो है व्यापक व्यापक रूप से प्रचलित थी। यानी कि जो विभिन्न प्रकार की मुद्राएं उस पे जो है मातृ शक्ति अंकित थी और मृण मूर्तियां जो मिली हैं खुदाई में, इस तरीके के बहुत सारे जो है क्या कहते हैं बहुत सारी आकृतियां मिली हैं, जिससे ये मालूम होता है कि ये जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे ये नारी शक्ति की उपासना करते थे। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी। आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे। दोस्तों, सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? बहुत बार पूछा गया है, पशुपति की, इंद्र वरुण की, ब्रह्मा की या विष्णु की। तो दोस्तों, सिंधु घाटी के लोग जो है पशुपति शिव की पूजा करते थे, ठीक है। और इसका प्रमाण कहां पर मिला है? मोहनजोदाड़ो में एक मोहर प्राप्त हुई है जिस पर एक योगी की आकृति बनी हुई है। कहां पे प्राप्त हुई है? मोहनजोदाड़ो में, याद रखिएगा। ये सही हो जाएगा यहाँ पे। मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? Lord Macaulay, sir John Marshall या क्लाइव या कर्नल टाड? बताइए, मोहनजोदाड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? बताइए। ऐसे ही प्रश्न कभी कभार पूछ लिए जाते हैं। तो दोस्तों, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जो महानिदेशक थे सर जॉन मार्शल, इनके निर्देश पर 1921 में, ध्यान रखिएगा, इनके निर्देश पर 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा के जो है हड़प्पा के, उसके बाद 1922 में राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदाड़ो के टीलों का पता लगाया था, ठीक है। 21 में दयाराम साहनी और 22 में कौन? राखलदास बनर्जी, याद रखिएगा। तो भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग के जो महानिदेशक थे सर जॉन मार्शल, वही प्रभारी थे। विकल्प बी। आगे बढ़ते हैं। कई बार पूछा गया है प्रश्न, वनडे एग्जाम्स में ही पूछा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है, अभी मैंने आपको बताया, राखलदास बनर्जी 1922 और दयाराम साहनी 1921। और प्रभारी कौन थे? सर जॉन मार्शल प्रभारी थे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? ए। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? बताइए। विकल्प आपके सामने है, कौन सा सुमेलित नहीं है? Harappa Dayaram Sahni, Lothal S R Rao, Surkotada JP Joshi, Dholavira VK Thapar. दोस्तों हड़प्पा का जो उत्खनन किया था वो दयाराम साहनी ने किया था 1921 में, ठीक है, टीलों का पता लगाया था। लोथल का जो उत्खनन है वो एस आर राव ने किया था, ठीक है, जबकि धौलावीरा का जो उत्खनन किया था वो किया था वी के थापड़ ने, धौलावीरा का, ठीक है। जो नहीं किया था, ठीक है, जो नहीं किया था, एक मिनट, तो यहाँ पर थोड़ा सा एक मिस्टेक हुई है। धौलावीरा का जो मतलब खोजा था, उत्खनन किया था धौलावीरा का, वो बीके थापड़ ने नहीं किया था, ठीक है, इसको सही कीजिएगा। धौलावीरा का बीके थापड़ ने उत्खनन नहीं किया था, ये उत्खनन किया था आर एस बिष्ट ने, ठीक है, आर एस बिष्ट ने धौलावीरा का किया था। तो ये सुमेलित, विकल्प डी सुमेलित नहीं है। आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया, A Cunningham, sir John Marshall, Mortimer Wheeler, George F Dales. बताइए दोस्तों, जो कनिंघम थे इन्होंने भारतीय महाद्वीप के ऐतिहासिक महत्व के टीलों की खोज की थी, किंतु वह हड़प्पा के टीलों के महत्व के बारे में नहीं जान पाए थे। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? ए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। सिंधु सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल, मोहनजोदाड़ो। बताइए सिंधु घाटी की सब विकसित अवस्था में कहाँ पर मिले हैं? तो दोस्तों मोहनजोदाड़ो में जो पाकिस्तान का जो सिंध प्रांत है वहाँ पे एक जिला पड़ता है लरकाना। वो जो लरकाना जिला है सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। यहाँ पर लगभग घरों में कुएं और स्नानागार मिले हैं और पानी के निकास के लिए जो है नालियों की व्यवस्था भी उसमें मिली है। तो ये मिले थे मोहनजोदाड़ो में।
आगे बढ़ते हैं। मोहनजोदाड़ो निम्नलिखित में से कहाँ पे स्थित है? तो अभी मैंने आपको बताया, विकल्प आप देख लीजिए। जो मोहनजोदाड़ो स्थित है वो कहाँ पे है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लरकाना जिले में। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। भारत में निम्नलिखित के आने का सही कालानुक्रम क्या है? सही कालानुक्रम के अनुसार इन सिक्कों को लगाना है। सो, सॉरी इन क्वेश्चनों को लगाना है। सोने के सिक्के, आहत मुद्रा, चांदी के सिक्के, लोहे का हल, नगर संस्कृत। किस प्रकार जो है ये आए बताइए। तो दोस्तों सबसे पहले जो आए वो नगर और संस्कृति, ठीक है, यानी कि फोर। उसके बाद आपका लोहे के हल, तो फोर थ्री। उसके बाद आहत मुद्रा, चांदी के सिक्के टू। उसके बाद सोने के सिक्के, तो फोर थ्री टू वन। तो ये दोनों विकल्प यहाँ पर गलत हैं। पहले नगर संस्कृत, फिर लोहे का हल, फिर आहत मुद्रा, चांदी के सिक्के और फिर सोने के सिक्के। ये कालानुक्रम है। अगला प्रश्न, सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का उपयोग किया, सोना, चांदी, तांबा या लोहा। किसका उपयोग किया था? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको नोट डाउन करके रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सर्वप्रथम मानव ने किस धातु का प्रयोग किया था? तो दोस्तों सर्वप्रथम जो मानव ने प्रयोग किया था वो प्रयोग किया था तांबे का। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? सी। आगे बढ़ते हैं। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पीन संदर्भ में मिला है, कालीबंगा में, लोथल में, धौलावीरा में या बनावली में। इंपॉर्टेंट, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और बहुत बार पूछा जाता है। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता भारत की जो है प्राचीन सभ्यता मानी जाती है और इस हड़प्पा सभ्यता में जो हाथी का दांत का पैमाना जो मिला था वो मिला था लोथल, लोथल में। और लोथल इस समय कहाँ पे है? गुजरात में है। तो यहाँ पे विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? बी। हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तांबा, स्वर्ण, चांदी या लोहा। कौन सी चीज जो हड़प्पा कालीन स्थल में नहीं मिली है? दोस्तों जो लोहा है वो नहीं मिला है। बाकी हड़प्पा सभ्यता को एक कांस्य युगीन सभ्यता कहा जाता था। यहाँ पर तांबा, कांसा, स्वर्ण और चांदी की धातुएँ मिली हैं, लेकिन लोहे की कोई चीज प्राप्त नहीं हुई है। इससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि जो हड़प्पा कालीन लोग थे वो लोहे से परिचित नहीं थे। और भारत में जो लौह युग का प्रारंभ हुआ वो उत्तर वैदिक काल से हुआ था, लगभग एक हजार ईसा पूर्व। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
कूट दिए हैं कुछ और इन कूटों को सही कालक्रम में लगाना है। इन पे विचार करना कि इनमें से कौन से सही हैं। मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, रोपड़ और कालीबंगा सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल हैं। हड़प्पा के लोगों ने सड़कों तथा नालियों के जाल के साथ नियोजित शहरों का विकास किया। हड़प्पा के लोगों को धातुओं का उपयोग के बारे में पता नहीं था। बताइए दोस्तों, ऊपर के दो जो हैं विकल्प सही हैं, क्योंकि हड़प्पा के लोगों को धातुओं के बारे में पता था, आप सभी जानते हैं, तांबा, कांसा और स्वर्ण और चांदी। तो यहाँ पे नहीं लगा है तो ये गलत होगा। तो यहाँ पे विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? वन और टू। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा विकल्प कौन से सही है, कौन से नहीं सही है, इसमें बताना है। चार विकल्प आपकी स्क्रीन पर दिए हैं। नॉर्मली इस तरीके के प्रश्न जो पूछे जाते हैं, जो कूट रचित होते हैं, ये पूछे जाते हैं आपके किसी भी, चाहे आरओ की परीक्षा दे रहे हो, जीआईसी लेक्चरर की परीक्षा दे रहे हो, जो आयोग करवाता है, लोक सेवा आयोग जो करवाता है, उसमें ज़्यादातर इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। मोहनजोदाड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए हैं, वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए थे। बताइए कौन सा इसमें से विकल्प सही होगा? दोस्तों इसका जो विकल्प सही होगा, ए और आर जो है दोनों तथ्य सही हैं। आर सही स्पष्टीकरण है ए का, तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ पर मिले? कालीबंगा, धौलावीरा, कोटदीजी या अमरी? बताइए कहाँ पर मिले? हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य प्रमाण कहाँ पर मिले हैं? दोस्तों ये मिले हैं धौलावीरा में। धौलावीरा क्या थी? हड़प्पा सभ्यता की भारत में स्थित दूसरी सबसे बड़ी बस्ती थी। सबसे बड़ी बस्ती कौन सी थी? राखीगढ़ी, जो हरियाणा में हिसार जिले में है, और यह गुजरात के कच्छ रन में है, ठीक है, गुजरात के कच्छ में। और यहाँ पर जब उत्खनन हुआ तब हड़प्पा सभ्यता की अनेक महत्वपूर्ण जानकारियां मिली और इसकी खोजों में सात मीटर गहरा, सात मीटर गहरा और उन्यासी मीटर लंबा, ठीक है, सात मीटर गहरा उन्यासी मीटर लंबा शैलकृत शैलकृत जलकुंड मिला था, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? बी। आगे बढ़ते हैं। धौलावीरा कहाँ पर है? गुजरात, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान। अभी मैंने बताया धौलावीरा कहाँ पे है? गुजरात में। विकल्प ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
कौन सा हड़प्पी नगर तीन भागों में विभक्त था? धौल, लोथल, धौलावीरा, कालीबंगा या सुरकोटदा? दोस्तों, जो धौलावीरा था ये तीन भागों में विभक्त था। कैसे? किला, मध्य नगर, फिर निचला नगर, ये तीन भाग थे धौलावीरा में। ये आयताकार बनावट में बना था। पहला भाग किला, दूसरा भाग मध्य नगर, तीसरा निचला नगर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से स्थल में तीन नगरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? मोहनजोदाड़ो, संघोल, कालीबंगन, धौलावीरा या इनमें से कोई नहीं? बताइए दोस्तों, तीन नगरों के अवशेष कहाँ प्राप्त हुए हैं? धौलावीरा में। अभी मैंने आपको बताया, विकल्प डी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य कहाँ प्राप्त हुआ है? आलमगीरपुर, धौलावीरा, कालीबंगा या लोथल? दोस्तों ये प्राप्त हुआ है धौलावीरा में। विकल्प बी सही हो जाएगा। जल्दी से आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थल से द्विसौ संस्कार डबर बरियल का प्रमाण मिला है? कुंतासी, धौलावीरा, लोथल या कालीबंगा? यानी कि कहाँ पर सौ को मतलब दो सौ एक साथ दफनाए गए हैं। तो दोस्तों तीन जो मिले हैं वो लोथल में मिले हैं। तीन सौ एक साथ, मतलब तीन सौ का एक साथ संस्कार या समाधिकरण हुआ है, वो लोथल से मिला है। कालीबंगा में एक मिला है, तो इसमें विकल्प कोई ऐसा है नहीं जहां पर दो सौ मिले हैं। तो यहाँ पर हम मान सकते हैं कि जो लोथल है यहाँ पर तीन सौ एक साथ मिले हैं, दो सौ कहीं पर भी नहीं मिले, और कालीबंगा में एक सौ मिला है दफनाया हुआ। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको लोथल को सही मानते हैं, दो सौ कहीं पर नहीं मिला है। आगे बढ़ते हैं। हड़प्पन स्थल सनौली के अभी हाल ही में उत्खननों में से प्राप्त हुए हैं मानव शवाधान, पशुओं के शवाधान, आवासीय भवन या रक्षा दीवार। लोअर में पूछा गया प्रश्न है। दोस्तों सनौली, सनौली कहाँ पर है? बागपत जिले में, उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में जो बारोट तहसील है वहां पर सनौली नामक हड़प्पा पुरास्थल है। ठीक है, और यहाँ पर लगभग 125 शवाधान प्राप्त हुए हैं मानवों के, जिसकी दिशा उत्तर से दक्षिण है। और इन शवाधानों के साथ दैनिक उपयोग की वस्तुएं भी मिली हैं, गहने भी मिले हैं और कुछ जानवरों की हड्डियां भी प्राप्त हुई हैं। यानी जब सौ दाह संस्कार होता था तो वहां पर इन सब चीज़ों का प्रयोग किया जाता होगा, गहनों का और जानवरों की हड्डियों का। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? ए, मानव शवाधान, 125 मिले हैं। ठीक है, तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? ए।
आगे बढ़ते हैं। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले किया गया मिस्र में, मेसोपोटामिया में, मध्य अमेरिका में या भारत में। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का जो प्रारंभ किया गया था वो सबसे पहले भारत में किया गया था। कब किया गया था? 1922 में। राखल दास बनर्जी के नेतृत्व में सिंधु नदी के किनारे मोहनजोदाड़ो में, जो कि पाकिस्तान के लर, लरकाना जिले में है, उत्खनन हुआ और वहां से कपास के सूत की प्राप्ति की गई थी। खोजा किसने था? राखल दास बनर्जी ने 1922 में। विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी। आगे बढ़ते हैं। कौन सा इसमें से सही है? कथनों पर विचार करना है। यह प्रमुखता लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यपि उपस्थित था, वर्चस्वशाली नहीं था। उस काल में भारत में कपास के वस्त्र बनाए जाते थे। एक दो, एक दो या कोई भी नहीं, बताइए। तो दोस्तों दिए गए विकल्पों में से ये दोनों विकल्प जो हैं सही हैं। तो विकल्प यहाँ पर सी सही हो जाएगा, क्योंकि सामान्यतः ये माना जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो प्रधानता थी वो एक लौकिक सभ्यता थी, धार्मिक तत्व था और वर्चस्वशाली नहीं था। और सिंधु सभ्यता के अनेक स्थलों में कपास के वस्त्र के साक्ष्य मिले हैं। इससे स्पष्ट होता है कि वहां के लोग इसका निर्माण करते थे। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, इस पर भी विचार करना है। उनके विशाल महल और मंदिर होते थे। किसके? सिंधु सभ्यता के लोगों के। वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए तथा रथों का प्रयोग करते थे। कौन सा सही है विकल्प? तो दोस्तों यहाँ पर अगर विकल्प की बात करें तो विकल्प यहाँ पे सबसे सही जो लगता है वो विकल्प बी सही है। बी यानी कि केवल दो। वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे सिंधु सभ्यता के लोग। तो विकल्प बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्न स्थानों पर एक स्थान, निम्न स्थानों पर किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता से संबंध विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई थी? हड़प्पा, चौहदड़ो, लोथल या मोहनजोदड़ो? बताइए। दोस्तों मोहनजोदड़ो में चूंकि अनेक वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, जिसमें कुबड़ वाले बैल, जिसे बोलते हैं ककुदमान वृषभ की आकृति वाली मुहर प्राप्त हुई है। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा संस्कृति की मोहरों पर नहीं मिलता है? बैल, हाथी, घोड़ा या भेड़?
दोस्तों, सिंधु घाटी की सभ्यता जो के जो निवासी थे वो अश्व से परिचित थे, लेकिन उसका अंकन हड़प्पा की मोहरों पर कहीं नहीं मिलता है। तो विकल्प सही हो जाएगा सी। परिचित तो थे लेकिन मोहरों पर अंकित नहीं मिला है घोड़ा। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी की सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? शेर, घोड़ा, गाय, हाथी, बताइए। दोस्तों, इसमें जो विकल्प दिए गए हैं उसमें गाय और हाथी के अवशेष तो सिंधु घाटी की सभ्यता में प्राप्त हुए हैं। घोड़े के अवशेष सिंधु घाटी की सभ्यता से प्राप्त होने के संबंध में विद्वानों में विभिन्न प्रकार के मतभेद हैं, किंतु आधुनिक जो उत्खनन करता है उनके निष्कर्ष के आधार पर घोड़े के अवशेष सिंधु घाटी की सभ्यता से प्राप्त होने की जो है पुष्टि हुई है। दूसरी ओर सिंधु घाटी सभ्यता, जो सिंधु घाटी सभ्यता के उत्खनन से बाघ और चीता के अवशेषों की प्राप्ति का उल्लेख है, किंतु शेर का उल्लेख प्राप्त नहीं होता है। तो यहाँ पर विकल्प सही हो जाएगा ए। आगे बढ़ते हैं। मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण सींग युक्त देवता की कृति मिली है। बहुत बार पूछा गया है प्रश्न, बनावली से, कालीबंगा से, लोथल से या सुर कोटडा से। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस शिक्षक भर्ती के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, जो मृण पट्टिका, कालीबंगा में मृण पट्टिका पर एक और दोहरे सींग वाले देवता का अंकन मिला है और दूसरी ओर बकरी को दिखाया गया जिसमें बकरी को एक पुरुष लिए जा रहा है, संभवतः बकरी की बलि देने के लिए। तो यहाँ पर कौन सा सही हो जाएगा? विकल्प बी, कालीबंगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता नील नदी के तट पर पनपी थी? रोमन सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, यूनानी सभ्यता या मिस्र की सभ्यता? बताइए कौन सी पनपी थी? दोस्तों, मिस्र की सभ्यता का विकास जो हुआ था नील नदी के द्रोणी में हुआ था और नील नदी विश्व की प्राचीन सभ्यता का आधार थी। मिस्र को नील नदी का उपहार कहा जाता है। इस नदी के अभाव में यह भू भूभाग जो है, अगर ये नदी नहीं होती तो ये रेगिस्तान होता। मिस्र अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है। इसकी जो समकालीन सभ्यताएं हैं उसमें दो सभ्यताएं, सिंधु घाटी की सभ्यता जो भारत में थी और मेसोपोटामिया की सभ्यता जो इराक में थी। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी। निम्नलिखित सभ्यताओं का उत्तर से दक्षिण में सही क्रम बताइए। Maya, Aztec, Muisca, Inca, Maya, Muisca, Inca, एग्जेट, Aztec, Aztec, Muisca, Maya, Inca, Aztec, Maya, Muisca, Inca. सही कालक्रम कौन सा है? तो दोस्तों सही जो कालक्रम है वो है विकल्प डी, पहले एजटेक, माया, मुइस्का और इंका। एजटेक सभ्यता का जो विस्तार है वो मेसो अमेरिका के उत्तरी भाग पर था। मेसो अमेरिका के अंतर्गत मध्य मैस्को, मैस, मैक्सिको से लेकर Belize, Guatemala, Salvador, Honduras, Nicaragua और कोस्टारिका कोस्टारिका तक क्षेत्र शामिल था एजटेक सभ्यता में। ठीक है, उसके बाद इसका जो विस्तार हुआ वो मध्य मैक्सिको, माया सभ्यता, और उसके बाद जो माया सभ्यता का विस्तार हुआ वो मेसो अमेरिका के दक्षिणी भाग से हुआ, दक्षिणी मैक्सिको, दक्षिणी ग्वाटेमाला, बेलीज और सल्वाडोर, होंडुरास तक। तो इस प्रकार जो है एजटेक, माया और मुस्का इंका ये जो है उत्तर से दक्षिण का सही कालक्रम है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाली सर्वप्रथम प्राचीन सभ्यता कौन सी थी? सिंधु, मिस्र, सुमेरिया या फिर चीन? दोस्तों लेखन कला की अगर बात करें तो सुमेरिया सभ्यता के लोग प्राचीन विश्व के प्रथम लिपि आविष्कर्ता थे। इनकी प्रारंभिक लिपि का स्वरूप अत्यंत सरल और आदिम था। सुमेरिया की क्यूनीफॉर्म लिपि, याद रखिएगा, सुमेरिया की क्यूनीफॉर्म लिपि को सामान्यतः प्राचीनतम लिपि माना जाता है, क्यूनीफॉर्म लिपि। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत सारे प्रश्न आपने इसमें से सीखे होंगे। जल्दी मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो निश्चित रूप से लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।